Audio Jungle.
प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता प्रेम कौशल ने प्रदेश सरकार से निजी बस व टैक्सी ऑपरेटरों और निजी स्कूलों द्वारा छात्रों की आवाजाही के लिए इस्तेमाल में लाई जाने वाली बसों एवं अन्य वाहनों का टैक्स माफ करने की मांग करते हुए कहा कि कोरोना महामारी और लॉकडाउन के चलते परिवहन के क्षेत्र में सेवाएँ देने वाले लोगों को आर्थिक नुकसान हुआ है। एक वर्ष से अधिक समय से पब्लिक ट्रांसपोर्ट का बिजनेस ठप पड़ा है, बस स्कूल भी बंद पड़े हैं, जिसके चलते इस क्षेत्र में काम करने वाले लोग कर्ज के बोझ तले बुरी तरह से दब चुके हैं। यहाँ तक कि बैंक लोन की किस्तें तक देने में असमर्थ हैं। सोशल डिस्टेंसिंग के साथ सवारियाँ बैठाने की व्यवस्था से बस तथा टैक्सी चालकों को और भी नुकसान पहुँचा तथा पेट्रोल डीजल की कीमतों में की गई असीमित वृद्धि ने भी जख्मों पर नमक मिर्च लगाने का काम किया है। प्रदेश की आर्थिकी में महत्वपूर्ण योगदान प्रदान करने वाला निजी परिवहन क्षेत्र बर्बादी की कगार पर पहुँच चुका है। ऐसी स्थिति में ये वर्ग सरकार की सहायता का हकदार है। उन्होंने निजी ऑपरेटरों और निजी स्कूलों के साथ इस पेशे में प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े चालक परिचालकों के लाखों परिवारों के बारे में गहरी चिंता जताते हुए कहा कि इनके लिए सरकार को विशेष राहत पैकेज देना चाहिए, क्योंकि ये वर्ग ही धरातल पर जनता व अभिभावकों के दुख सुख का साथी है, जिन्हें इस संकट की स्थिति में विशेष आर्थिक मदद की दरकार है।
पिछले एक वर्ष से भी अधिक समय से लगातार कोविड नाइन्टीन वायरस की वजह से समय समय पर सरकार द्वारा लगाए गए लॉकडाउन और कोविड नियमों के चलते private bus operators, taxi operators और निजी स्कूल चालक जो हैं, उनके द्वारा जो बच्चों की आवाजाही के लिए वाहन इस्तेमाल किए जाते हैं, उनके खड़ा रहने की वजह से इस क्षेत्र में काम करने वाले लोगों को भारी नुकसान जो है वो पहुँचा है। स्कूल पिछले सवा साल से लगातार बंद हैं। बच्चों को लाने ले जाने के लिए जो वाहन स्कूल मालिकों ने खरीदे हैं, खड़े हैं। निजी बस ऑपरेटरों की जो बसें हैं वो भी लगभग खड़ी हैं और बीच में अगर चली तो सोशल डिस्टेंसिंग के जो नियम थे उनकी वजह से कम सवारियाँ उठाने के चलते नुकसान उठाना पड़ा। इसी प्रकार जो हमारे टैक्सी चालक हैं, उनकी हालत भी बहुत दयनीय है। और इन सारे हालात में इस निजी परिवहन क्षेत्र में जो काम करने वाले लोग हैं, उनकी स्थिति ऐसी हो चुकी है, कर्ज में बुरी तरह से दबे हैं और यहाँ तक कि बैंक लोन की जो किश्तें हैं, उनको देने में भी सामर्थ्य नहीं है। इसलिए हम सरकार से ये निवेदन करना चाहते हैं, क्योंकि इस वर्ग की प्रदेश की आर्थिकी में महत्वपूर्ण भूमिका और योगदान रहता है, इसलिए संकट के समय में इस सरकार की मदद और सरकार की तवज्जो के हकदार है। अतः प्राइवेट बस ऑपरेटर्स, टैक्सी चालक और निजी स्कूलों में जो वाहन लोगों ने बच्चों की आवाजाही के लिए ख़रीदे हैं, उनका जो टैक्स है उसको सरकार तुरंत प्रभाव से माफ़ करे, इस क्षेत्र के लोगों को सरकार राहत दे और इसी के साथ इस क्षेत्र में काम करने वाले जो कर्मचारी हैं, ड्राइवर हैं, कंडक्टर हैं, दूसरे लोग हैं, उनकी स्थिति और भी बदतर है और भी दयनीय है। पिछले सवा साल से रोज़गार से वंचित हैं, घर का पालन पोषण करना, घर चलाना बहुत मुश्किल हो चुका है। ऐसे लोगों को भी प्रदेश सरकार से राहत और मदद देने की मांग हम करते हैं।
पीएलटीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।
Audio Jungle.